आयरुवेद में हींग को वाशिदी के तोर पर बताया गया है जिसका रोजाना सेवन करने की कई फाइदों के बारे में आयरुवेद में बताया गया है बच्चों के पेट का दर्द हो या फिर महावारी का दर्द हो एक चुटकी हींग के सेवन मातर से ही सभी तरह के दर्द दूर हो जाते हैं अगर आप रोजाना एक चुटकी हींग का पानी पीते हैं तो इससे आपके शेरिर को कई लाब होते हैं तो चलिए इस वीडियो में हम जान लेते हैं कि हींग का पानी पीने से आपको क्या लाब दोस्तों हो सकते हैं अयुर्वेद में हींग को पानी में मिलाकर पीना प्राचिन समय में एक घर्ब निरोधक का उपचार माना जाता था इसके अलावा इसे पेट के रोगों का इलाज करने के लिए भी उपियोग में लाया जाता था आज भी ये सिलसिला जारी है हींग का पैस्ट बना कर छाती और नाक के उपर चिद्रों के पास लगाने से सर्दी जुखाम से दोस्तों राहत मिलती है साथ दिन तक हींग का पानी पीने से बोड़ी में जो पहला बदला आवाता है वह ये होता है कि पाचन शक्ती आपकी शरीर की पाचन शक्ती मजबूत होती है हिंग के पानी से बोड़ी में बनने वाली एसिड खत्म हो जाती है और पेट के कई रोग आने से पहले ही समाप्त हो जाते हैं महवारी के दर्द में हिंग बहुत लापकरी होती है महावारी के दोरान ज्यादातर महिलाओं के पेट में दर्द और मरोड की शिकायत होती है ऐसे में चुटकी भर हिंग पानी के साथ मिलाकर पीने से इस दर्द से दोस्तों राहत मिलती है आयुर्वेद में हिंग को शक्ती वर्दक दवा के तौर पर बताया गया है हिंग का इस्तिमाल खास तोर पर पूरुशों के लिए काफी कारगर होता है साथ ही ये कामेच्छा को भी बढ़ाती है गुर्दों के लिए हिंग का पानी लापकरी होता है हिंग का पानी मदुमे के लिए रामबान होता है इसके अलावा जिनके गुर्दे कमजोर हो उनके लिए भी हिंका पानी एक बहतरीन घरे लो उपचार होता है ये दिरे दिरे गुर्दे को खराब करने वाले संक्रमन को काड़ देता है और मुत्र मार्गर से बाहर कर देता है हिंके सेवन से दोस्तों हड्डिया मजबूत होती है हिंका पानी हड्डिया भी मजबूत बनाता है इसके अलावा इसे पीने से साथ संबंदी बिमारियों का अंध होता है रोजाना हिंग का पानी पीने से शरीर में पानी की कमी नहीं रहती है अगर आपके दातों में कीड़ा है तो ये आपके लिए लाब करी होती है दातों में कीडे लग गए हैं तो रोजाना सोने से पहले हलके गुनगुने पानी में चूटकी भर हिंग मिला कर कुला करने से दातों के कीडे की समस्याओं से दोस्तों छुटकारा मिल जाता है अगर आपको दाद और खाज खुजली की समस्या है तो हिंग आपके लिए लाबकरी होती है अगर शरीर में कई दाद खाज खुजली जैसे चर्म रोग है तो हिंग बहुत ही लाबकरी होती है चर्म रोग होने पर हींग को पानी में गिसकर उस जगह लगाने से फाइदा मिलता है हींग को दोस्तों एक एंटी ओक्सिडेट माना जाता है इसके पानी को ग्रहन करने से शेरीर में कई संक्रमनों का खात्मा होता है खर रहा होता है